हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और आप सब देख रहे हैं स्टडी विद अभी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Serret-Frenet formula को प्रूफ करेंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्या होते हैं। अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियोस को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, वहाँ पे डिफरेंशियल ज्योमेट्री की प्लेलिस्ट है, उसमें जाकर देख सकते हैं। क्योंकि Serret-Frenet फॉर्मूले के जो वेक्टर रूप है इनको मैंने आपको बताया हुआ था प्रीवियस वीडियोस में, ठीक है। वहाँ पे प्रूफ नहीं कराया हुआ था, यहाँ पे हम प्रूफ करेंगे, ठीक। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ था Curvature वेक्टर, ठीक। Curvature वेक्टर क्या होता था, डी टी डी एस, और ये इक्वल होता था कप्पा एन कैप, ओके। और दूसरा मैंने आपको बताया हुआ था torsion वेक्टर, ठीक, डी बी डी एस, ये क्या होता है, ये बाय नॉर्मल यूनिट वेक्टर होता है और ये इक्वल होता है टाउ एन कैप के, ठीक है, माइनस लगता है इसमें। और एक तीसरा फार्मूला होता है जो कि यूनिट नॉर्मल वेक्टर का होता है, डी एन डी एस, इसको Curvature बोलते हैं, ठीक है, Screw curvature बोलते हैं, और ये इक्वल होता है हमारा tau B cap minus kappa T cap, ठीक है, ये हमारा फार्मूला होता है। आइए अब हम इसको प्रूफ करते हैं बारी बारी से एक को लेकर के। पहले हम चलते हैं ये Curvature वेक्टर को लेकर प्रूफ करते हैं। D T D S is equal to kappa N cap हमें प्रूफ करना है, ठीक है। तो आइए देखते हैं प्रूफ क्या होगा इसका, किस तरीके से। देखिए सबसे पहले हम जानते हैं कि यूनिट टेंजेंट वेक्टर क्या होता है, ठीक। प्रीवियस वीडियो मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। यूनिट टेंजेंट वेक्टर होता है टी कैप और ये इक्वल होता है वेक्टर are dash. इसका मतलब क्या है, किसी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर है, उस पर ये टेंजेंट वेक्टर है, उसका यूनिट वेक्टर है, और आर डैश का मतलब है कि उसका डेरिवेटिव, ठीक। अब अगर इसको हम डिफ्रेंशिएट कर दें विथ रिस्पेक्ट टू एस, तो ये इतना हो जाएगा और ये हो जाएगा आर डबल डैश, इसका मतलब सेकंड डेरिवेटिव। अब हम जानते हैं, we know that कि R double dash is parallel, क्या है, parallel to osculating plane. Osculating plane क्या होता है इसको मैंने बताया वीडियो में, यानी कि आर डबल डैश जो होता है ऑस्कुलेटिंग प्लेन के पैरेलल होता है। तो डी टी डी एस इसके इक्वल है, यानी कि ये भी इसके पैरेलल होगा, ठीक। डी टी डी एस भी पैरेलल होगा टू ऑस्कुलेटिंग प्लेन, ओके। अब ये हो गया। अब चलते हैं, देखिए हमने वेक्टर कैलकुलस में पढ़ा है कि कोई भी यूनिट वेक्टर है वो परपेंडिकुलर होता है अपने डेरिवेटिव वेक्टर के, ठीक है। तो समझ में आया, ये डिफरेंशियल कैलकुलस में हमें पढ़ा हुआ है कि कोई भी यूनिट वेक्टर हो या कोई कांस्टेंट वेक्टर हो तो वो अपने डेरिवेटिव वेक्टर की, यानी कि जो उसका डेरिवेटिव वेक्टर होता है उसके परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो यहाँ से हमें दो चीज़ें मिली, पहला कि डी टी डी एस जो है वो ऑस्कुलेटिंग प्लेन में लाई करता है और डी टी डी एस जो है वो यूनिट टेंजेंट वेक्टर के परपेंडिकुलर है। आइए यहाँ पे थोड़ा सा समझ लेते हैं। जैसे ये हमारा ऑस्कुलेटिंग प्लेन है, ठीक, और इसमें हमारा टेंजेंट वेक्टर होगा, ठीक, और इसके परपेंडिकुलर यहाँ से अगर देखें इसके परपेंडिकुलर है तो इसको हम लिख सकते हैं क्या कि ये वाला वेक्टर हमारा क्या है, डी टी डी एस, इसके परपेंडिकुलर होगा, ठीक है, और इसी प्लेन में लाई करेगा क्योंकि यहाँ पे है, ठीक है, पैरेलल है, यानी कि उसी प्लेन में लाई करता है, ठीक है।
तो आइए देखते हैं, ये हो गया। अब देखिए चूँकि जो यूनिट हमारा ये टेंजेंट होता है इसी के परपेंडिकुलर हमारा नॉर्मल वेक्टर भी होता है, यानी कि डी टी डी एस और एन कैप हमारे पैरेलल हैं, ठीक। D T D S is parallel to N cap, okay. जब दोनों वेक्टर पैरेलल होते हैं तो इसको हम बोलते हैं D T D S is equal to lambda N cap, okay. ये हो गया, इसको हमने प्रूफ कर लिया। अब क्या करते हैं, दोनों साइड का मॉड ले लेते हैं, तो हो जाएगा D T D S is equal to mod of N N cap, ठीक। और ये इक्वल हो जाएगा एन कैप के, चूँकि ये यूनिट वेक्टर है तो इसका मैग्नीट्यूड वन हो जाएगा लैम्डा, ठीक है। तो ये हो गया। और इसकी वैल्यू क्या होती है, इसकी वैल्यू हम जानते हैं, इसकी वैल्यू हमने लिखा हुआ था कप्पा होती है, ओके। तो लैम्डा की वैल्यू यहाँ से हमें कितनी मिली, कप्पा, और इस वैल्यू को उठा करके हम इक्वेशन नंबर वन में रख देते हैं तो हमें मिल जाता है। आइए रखते हैं इक्वेशन नंबर वन में, इक्वेशन नंबर वन है, यहाँ पे रखते हैं तो ये हो जाएगा D T D S is equal to lambda की वैल्यू है कप्पा और एन कैप, ठीक। तो ये हमारा प्रूफ हो जाएगा इस फार्मूले का। फार्मूला आप देख सकते हैं D T D S is equal to kappa N cap, ठीक। यहाँ पे हमने लैम्डा की वैल्यू यहाँ से पुट कर दी, तो ये हो गया हमारा पहला फार्मूला। अब चलते हैं, तो चलिए प्रूफ करते हैं हम दूसरे फार्मूले को। दूसरा फार्मूला है, दूसरा फार्मूला जो हमारा है वो है डी बी डी एस, यानी कि बाई नॉर्मल वेक्टर का डेरिवेटिव वो इक्वल होता है टाउ एन कैप, यानी माइनस टाउ एन कैप, ठीक है। इसको आइए प्रूफ करते हैं, देखिए किस तरीके से इसको हम प्रूफ करते हैं, ठीक। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि कोई भी यूनिट वेक्टर होता है वो परपेंडिकुलर होता है अपने डेरिवेटिव वेक्टर के, ठीक। तो ये चीज़ होगी। दूसरी चीज़ समझने से पहले हम थोड़ा सा पहले ये समझ लेते हैं कि ये होता है हमारा टेंजेंट वेक्टर, ये होता है नॉर्मल वेक्टर और ये होता है बाई नॉर्मल वेक्टर, तीनों परपेंडिकुलर होते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं, तो अगर तीनों परपेंडिकुलर हैं तो बी डॉट टी क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि ये परपेंडिकुलर है, ठीक। डॉट प्रोडक्ट हुआ है। अब इसको क्या करते हैं, हम डिफ्रेंशिएट कर देते हैं विथ रिस्पेक्ट टू एस। आइए इसको वेक्टर डिफ्रेंशिएशन करते हैं। वेक्टर डिफ्रेंशिएशन आपने पढ़ा होगा किस तरीके से होता है। D B D S dot T cap plus vector B dot D T D S, okay. आइए वैल्यू को रखते हैं, यहाँ से इसकी वैल्यू होगी D B D S dot T cap plus vector B dot, देखिए इसकी वैल्यू हमने पढ़ा है, ये होता है कप्पा एन, अभी हमने इसको प्रूफ किया हुआ है, ठीक है। तो आइए इसको देखते हैं, ये हो जाएगा D B D S dot T cap plus, देखिए यहाँ से कप्पा बाहर हो जाएगा और ये वेक्टर बी यानी कि बी कैप और एन कैप ही वेक्टर है, इनका डॉट प्रोडक्ट होगा, क्योंकि बी कैप और एन कैप क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं, इसलिए इनका डॉट प्रोडक्ट क्या हो गया, जीरो, ठीक है। तो जीरो हो गया तो ये इक्वल हो जाएगा, देखिए यहाँ से ये जीरो, अभी इसका जीरो था ना, तो दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये भी जीरो है, ठीक है। और ये जीरो हो गया पूरा टर्म, तो कितना बचेगा, केवल बचेगा D B D S dot T cap is equal to zero. तो देखिए यहाँ पे ये एक वेक्टर ये है, दूसरा वेक्टर ये है, दोनों का डॉट प्रोडक्ट जीरो है, इसका मतलब क्या है, दोनों परस्पर क्या है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं D B D S is perpendicular to T cap, ठीक। आप देखिए ऊपर से इस चीज़ को और इस चीज़ को दोनों को हम साथ में देखते हैं। देखिए डी बी डी एस जो है वो बी कैप के परपेंडिकुलर है, ठीक, इसके परपेंडिकुलर है, और डी बी डी एस क्या है, टी कैप के भी परपेंडिकुलर है, यानी कि इसके भी परपेंडिकुलर है, इसके भी परपेंडिकुलर है, यानी कि वो क्या होगा, पैरेलल होगा एन कैप, क्योंकि एन कैप भी इन दोनों के पर परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि क्या लिख सकते हैं, ये एम्प्लॉयज़ करता है D B D S is parallel to N cap, ठीक। मैंने आपको बताया क्यों, तो जब भी दो वेक्टर पैरेलल होते हैं तो उनको हम इस तरीके से लिखते हैं is equal to mu N cap, okay. अब देखिए दोनों साइड का हम क्या कर सकते हैं, मॉड ले सकते हैं, ठीक। तो अगर हम मॉड ले लेते हैं दोनों साइड का, इसका मान निकालने के लिए, म्यू का मान निकालने के लिए दोनों साइड का हम मान ले मॉड ले लेते हैं, तो ये इक्वल हो जाता है इतने के, और चूंकि म्यू बाहर हो जाएगा और एन कैप यूनिट वेक्टर है तो इसकी इसका मॉड कितना हो जाएगा, म्यू, और इसकी वैल्यू हमने पढ़ी हुई है जब हम आपको पढ़ा रहे थे torsion, तो इसकी वैल्यू होती है टाउ, ओके, टाउ। तो यहाँ से हमें मिला mu is equal to tau, और इस वैल्यू को उठा करके अगर हम यहाँ रख देते हैं तो ये हो जाता है D B D S is equal to mu की वैल्यू टाउ रखते हैं और एन कैप, तो हमारा ये प्रूफ हो गया, ठीक। बट ये हो गया, बट जो कन्वेंशन है और जो राइट हैंडेड सिस्टम होता है उसमें अगर देखा जाए तो इसकी वैल्यू जो आती है D B D S minus tau N cap, okay. ये कन्वेंशन के तरीके भी माना जा सकता है कि इसकी वैल्यू जो होगी वो माइनस टाउ एन होगी और इसका जो मॉड होगा वो टाउ के बराबर होता है। तो चलिए तीसरा फार्मूला प्रूफ करते हैं। तो चलिए अब हम तीसरा फार्मूला प्रूफ करते हैं। तीसरा फार्मूला हमारा है कि जो हमारा प्रिंसिपल नॉर्मल वेक्टर होता है इसका डेरिवेटिव ये इक्वल होता है tau B cap minus kappa T cap, ठीक। आइए इसको प्रूफ करते हैं। तो इसको प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हमें इसका एक चीज़ समझनी होगी जो कि मैं प्रीवियस वीडियो में भी बता चुका हूँ कि जो सिस्टम होता है यहाँ पे होता है आपका एन कैप और ये होता है आपका बी कैप और ये होता है आपका टी कैप, ठीक है। ये एंटी क्लॉकवाइज सिस्टम है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बी और टी का क्रॉस प्रोडक्ट करें तो हमें एन कैप मिलता है, एंटी क्लॉकवाइज है इसलिए हम लिख सकते हैं कि N cap is equal to है B cap cross T cap, ठीक। ये क्रॉस प्रोडक्ट का रूल है, ठीक है, यहाँ से समझ सकते हैं आप। तो अब हम क्या करते हैं, वेक्टर डिफ्रेंसिएशन करते हैं विथ रिस्पेक्ट टू एस दोनों साइड का। तो ये हो जाएगा D S is equal to D D S of vector B cross vector T cap, ठीक। अब कर क्या कर लेते हैं, इनका इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो वेक्टर डिफ्रेंशिएशन कुछ इस तरीके से होता है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो यहाँ पे देख लीजिए। इसके प्लस जिस तरीके से हम स्केलर का करते हैं सेम उसी तरीके से होता है, बस यहाँ पे डॉट और क्रॉस का हमें ध्यान रखना होता है, ओके। ये हो जाएगा D T T S, okay, ये हो गया। तो यहाँ पे डी बी डी एस की वैल्यू हमने भी पढ़ ली है, डी बी डी एस की वैल्यू भी हमने प्रूफ की थी, क्या होता है minus tau N cap cross T cap plus B यूनिट वेक्टर यानी कि B cap cross D T D S की वैल्यू हमने पढ़ा हुआ है कि के कप्पा एन कैप होती है। ओके, इतनी हो गई। अब आइए यहाँ पे देखिए माइनस टाउ बाहर हो जाएगा और एन और टी का अगर क्रॉस प्रोडक्ट करें, यहाँ से देखिए एन है ये टी है, यानी कि हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो जब भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलेंगे तो माइनस बी आएगा, ठीक, क्योंकि बी इसके परपेंडिकुलर होता है, तो ये हो जाएगा माइनस बी कैप, ठीक, प्लस अब देखिए यहाँ से भी कप्पा बाहर हो जाएगा, कप्पा को हम क्या कर लेते हैं बाहर कर लेते हैं, और बी और एन का जब dot product sorry cross product होगा, बी और एन क्या है ये क्लॉकवाइज है, ठीक है, तो यहाँ पे जो हो जाएगा, यहाँ पे जो हो जाएगा अभी यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा माइनस टी कैप, ठीक है, और ये इक्वल हो जाएगा tau B cap minus kappa T cap, ठीक है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि D N by D S is equal to इतना होता है, ठीक है। Thanks for watching.